Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सबको पता है, NEET 24 का Result फोर्थ ऑफ जून 24 को जारी कर दिया गया है। ये Result जारी होने के बाद में हर एक स्टूडेंट शौक में आ गया है, चाहे किसी के 720 मार्क्स हो, चाहे किसी के डाउन मार्क्स हो, यानी कि 720 वाला स्टूडेंट भी शॉक्ड है। अब क्यों शॉक्ड है वो? क्योंकि उसको भी एम्स दिल्ली नहीं मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि NTA का जो paper leak हुआ है वो बहुत ही ज्यादा तादाद में लीक हुआ है, यानी कि 720 के 8 स्टूडेंट एक ही सेंटर से हैं और वो स्टूडेंट हरियाणा और राजस्थान से हैं। मतलब ये है कि इन स्टूडेंट्स को एक ही सेंटर क्यों अलॉट किया गया है? क्या सारे टॉपर्स को जो 720 ला रहे हैं उनको एक ही सेंटर अलॉट कर दिया गया है? एक ही सेंटर से 720 लाने वाले 8 बच्चे हो सकते हैं ऐसा? चलो ये मान भी लेते हैं कि हो सकते हैं। तो जब आंसर की जारी हुई थी उस समय जो बड़ा कोचिंग है उसने अपने 4 बच्चे दिखाए थे 720 आउट ऑफ 720। तो ये इतने सारे बच्चे और कहां से आ गए? जो बाकी कोचिंग्स में बच्चे आए हैं उन्होंने अपना Result क्यों नहीं दिखाया कि हमारे भी 720 के बच्चे आ रहे हैं? पहले तो ओनली 4 स्टूडेंट्स ही तो आ रहे थे। एलन की बात करें हम, एलन ने दिखाया था, मेरी नजर में 4 स्टूडेंट थे वो 720 के। उन्होंने मार्कशीट भी उनका डाला था, वो सॉरी मार्कशीट नहीं, उनका नाम भी डाला था सभी स्टूडेंट का। तो बाकी कोचिंग वालों ने क्यों नहीं डाला कि हमारे भी इतने आ रहे हैं, हमारे भी इतने आ रहे हैं? लेकिन क्या है कि इस पेपर में इस बार NEET 24 का जो पेपर है वो भारी तादाद में लीक हुआ है और जो लीक हुआ है उसमें 720 के बच्चे भी हैं, वो हम यहां प्रूफ वाइज देखेंगे यहां पर प्रूफ। अब यहां एक NTA की सबसे बड़ी गलती यह है कि इसने दो बच्चों के Result में 718 और 719 मार्क्स दिखाए हैं, उनकी रैंक 68 और 69 दी गई है। ये मैंने भी उनका Result चेक किया है उन स्टूडेंट्स का, और सोशल मीडिया पर भी उनकी जो मार्कशीट है वो वायरल हो रही है। तो उसका भी NTA ने जस्टिफिकेशन दिया है, वो जस्टिफिकेशन भी हम एक बार देखेंगे कि NTA ने उनका क्या जस्टिफिकेशन दिया है। मैं आपको उससे पहले आपको एक बार ये बता देता हूं कि जो 68 और 70, 69 के जो स्टूडेंट हैं, इनके इस बच्ची के जो 68 रैंक है उसके जो मार्क्स हैं वो 719 हैं, जो असंभव है, कभी हुआ नहीं है। और जो दूसरा स्टूडेंट है यश कटारिया, इसके मार्क्स 718 हैं, 69 रैंक है, वो आज तक हुआ नहीं है। अभी NTA ने जो रैंक जारी की है वो 67 रैंक जारी की, स्टूडेंट जारी किए हैं वन रैंक के, यानी इनके 720 हैं। अब यहाँ paper leak का जो मैं आपको प्रूफ बताऊँ यहाँ पर, उसके बाद हम जाएँगे कि जो 720 और 718 और 719 का जो है उस पर NTA ने अपना जवाब भी दे दिया है, क्या जवाब दिया है उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम 61 जो एप्लीकेशन नंबर है, sixty two sorry 62 application number से लेकर के 67 एप्लीकेशन नंबर तक सेम एप्लीकेशन नंबर है और ये एक ही सेंटर के बच्चे हैं और ये हरियाणा और दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान इन स्टेट्स के बच्चे हैं ये। तो क्या आप ये मानते हैं कि एक ही सेंटर से इतने सारे बच्चे आ सकते हैं क्या? एक ही सेंटर से इतने सारे बच्चे कैसे आएँगे? बल्कि इसमें ये भी शामिल हैं, इनकी भी 69 तक सीरियल यही आ रहा है, इनका 69 तक सीरियल आ रहा है। तो अगर हम ये गिनती करें तो तीन और तीन छह और दो आठ बच्चे, आठ बच्चे एक ही सेंटर से आ रहे हैं। एक सेंटर से आठ बच्चों के मार्क्स 720, 719, 718 आ रहे हैं। तो ये क्या पॉसिबल है? ये किसी को भी पॉसिबल नहीं लग रहा है। और इससे ये बिल्कुल जाहिर हो चुका है कि NTA का जो पेपर है वो भारी मात्रा में लीक हुआ है। एक सेंटर के आठ बच्चों के सेम मार्क्स आ रहे हैं, वो भी टॉप के 720। तो इससे ज्यादा लीक होने का प्रूफ क्या है? ये जब इनके पास 720 वालों के पास में जब पेपर पहुँचा है, अगर किसी बच्चे को पेपर पहुँचता है, उसको पेपर रटा दिया जाता है, फिर भी वो कहीं ना कहीं गलती कर देता है। तो ऐसे बच्चे भी बहुत होंगे जिनके 716 वालों के पास भी पेपर पहुँचा है, 710 वालों के पास भी पहुँचा है, 705 वालों के पास भी पहुँचा, उन्होंने एक क्वेश्चन में तो कहीं मिस्टेक की होगी। तो ये पेपर मैं सोच रहा हूँ कि बहुत ही ज्यादा मात्रा में लीक हुआ है, इसका प्रूफ हमें यहाँ मिल गया है। बाकी स्टूडेंट पकड़े भी गए हैं, पेपर जला जलाने का सबूत भी मिला है, हाई कोर्ट में केसेस भी हो गए हैं, अभी सुप्रीम कोर्ट में भी एक केस कल ही हुआ है। लेकिन ये जरूर कंफर्म हो गया है कि paper leak हुआ है, ये तो बिल्कुल कंफर्म हो गया है और ये प्रूफ हमने देख भी लिया है, ये प्रूफ। अब बात करते हैं कि जो 718 मार्क्स आए हैं, 719 मार्क्स आए हैं, वो NTA के पास से पहुँच चुका है इसका मैटर और इसने रिप्लाई भी दे दिया है। आइए देखते हैं NTA ने क्या रिप्लाई दिया है। तो NTA ने अपने ट्विटर हैंडल पर यह रिप्लाई दिया है कि हमारे पास में काफी स्टूडेंट की ये क्वेरी आ रही है कि ये 718 मार्क्स कैसे आए, 719 मार्क्स कैसे आए। तो ये इन स्टूडेंट्स को टाइम कम दिया गया था, तो हमने नॉर्मलाइजेशन सिस्टम अडोप्ट किया है। ये 13 जून 2018 का जजमेंट है ये कोर्ट का, उसको इन्होंने कोट किया है और इन्होंने ये किया है कि इस जजमेंट के अकॉर्डिंग हमने नॉर्मलाइजेशन करके सिक्स 718 और 719 मार्क्स इन बच्चों को दिया है। तो अपने तरफ़ से इन्होंने ये जस्टिफाई भी कर दिया है ट्विटर हैंडल पर, ये फिर भी गलती नहीं मान रहे हैं और ये पेपर बड़ी मात्रा में, अब वो तो उन्होंने जस्टिफाई कर दिया कि 718 का नॉर्मलाइजेशन कर दिया इन दो बच्चों के साथ हम मान लेते हैं, लेकिन इनका NTA के पास क्या रिप्लाई है कि एक ही सेंटर से आठ बच्चे क्या टॉप कर सकते हैं। मैंने आपको पहले बताया कि एक ही इंस्टीट्यूट पहले 720 का दावा कर रहा था, बाकी इंस्टीट्यूट ने किसी ने दावा ही नहीं किया कि हमारे भी 720 आ रहे हैं। 69 बच्चे जब 720 आ रहे हैं तो कोई तो दावा करता, क्योंकि ये तो आंसर भी चेंज नहीं हुआ, आंसर भी एक ही क्वेश्चन के दो आंसर दिए गए हैं। तो 720 और भी तो कोचिंग वाले ये अपना दावा करते कि हमारे भी 720 आए हैं, लेकिन दावा करने से ये बच्चे तो एक्सपोज होने थे क्योंकि paper leak का मामला आना था। इसके ऊपर हालाँकि कल सुप्रीम कोर्ट में केस ज़रूर हुआ है, लेकिन ये प्रूफ नहीं है, अभी जो केस दायर किया था उसमें ये प्रूफ नहीं डाला था, ये अभी प्रूफ आ गया है। मैं सभी बच्चों से ये अपील करूँगा कि देखो पेपर तो बहुत बड़ी मात्रा में लीक हुआ है और इसके हमारे पास सबूत मिल गए हैं, आप अपने हाई कोर्ट में केस दायर कर सकते हैं। मैं भी इस विषय पर पूरी कोशिश करूँगा, मैं भी इसके बारे में अभी सोच रहा हूँ कुछ करने की। तो जिन बच्चों से हो सके वो हाई कोर्ट में केस दायर करें, सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट में केस दायर करें, क्योंकि ये हमारे पास प्रूफ आ चुका है कि पेपर बहुत बड़ी मात्रा में लीक हुआ है और 720 मार्क्स वाले इतने बच्चे हो सकते हैं, वो मेरे को लग नहीं रहा है कि अपने दम पर ये मार्क्स लाए हैं, क्योंकि ये जो इतना बड़ा सब कुछ है, इतना बड़ा है, उसमें 720 वाले दावा ही नहीं कर रहे थे कोई इससे पहले। आंसर की जारी होने के बाद भी किसी ने ये नहीं किया कि हमारे 720 नहीं तो इतना हल्ला मचता। भाई 69 बच्चे 720 वाले हैं तो अभी तक तो ये होना चाहिए था कि इतने बच्चे हमारे कोचिंग से हैं, इतने बच्चे 720 के हमारे कोचिंग से हैं, लेकिन ऐसा तो नज़र में आया ही नहीं है। और क्या ये 720 करने वाले दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान के ही बच्चे हो सकते हैं? तो ये तो सबसे बड़ा फ्रॉड है, सबसे बड़ा फ्रॉड है और paper leak ज़रूर हुआ है। तो मैंने आपको सबूत दे दिया है, इसके बारे में देखो अभी लड़ाई लड़ने की ज़रूरत है, क्योंकि इसमें हर एक स्टूडेंट को नुकसान हुआ है। इतनी ज़्यादा रैंक आ नहीं सकती है, हर एक स्टूडेंट की इतनी ज़्यादा रैंक आने का मतलब ये है कि ये पेपर भारी मात्रा में लीक हुआ है, क्योंकि पेपर हमने पहले भी देखे हैं। मैं तो इस नीट को 10 साल से कवर करते आ रहा हूँ, मैंने पेपर पिछले साल का भी देखा, इस साल का भी देखा, हर साल का पेपर देखते आ रहा हूँ। पिछले साल से पेपर इजी कितना मानोगे आप? हम मान लेते हैं चलो पिछले साल से पेपर इजी था, मान लेते हैं हम, एक बार मान भी लेते हैं, लेकिन पिछले साल से सारा ही पेपर इजी थोड़ी था। इतना पेपर इजी था कि 720 के इतने बच्चे आ गए, बताओ। इतना पेपर तो इजी था नहीं कि पिछली बार 720 के दो बच्चे आएँगे और इस बार 69 आ जाएँगे। इतना ही एकदम से ये तो था नहीं कि ये second क्लास का ही पेपर था तो सभी बच्चों ने अटेम्प्ट कर लिया। ऐसा तो है ही नहीं इसमें पेपर में, क्योंकि पेपर तो सेम पिछली बार जैसा था, उससे हम मान लेते हैं थोड़ा इजी भी होगा, तो थोड़ा इजी होगा तो थोड़ी रैंक बढ़ सकती है। आ, मैंने इजी के हिसाब से रैंक प्रेडिक्ट किया था 600 पर मैंने किया था 41,000 किया था, 41,000 किया था। अभी सिक्स सिक्स हंड्रेड पर आप देखोगे तो 90,000 आ रही है। बताओ ये कोई रैंक, इसका कोई जस्टिफिकेशन है? मेरे को तो लग नहीं रहा है। ये पेपर इजी होने से, और स्टूडेंट भी बढ़े हैं तो 4 लाख स्टूडेंट बढ़े, पिछली बार भी तो 3 लाख स्टूडेंट 2 लाख स्टूडेंट बढ़े थे, तो स्टूडेंट बढ़ने का भी इसमें कोई रीजन नहीं है, और नहीं ही इसमें ये रीजन है कि पेपर इजी था इसकी वजह से इतनी ज्यादा कट ऑफ आ गई। तो कट ऑफ ज्यादा आने का मतलब ये है कि पेपर भारी मात्रा में लीक हुआ है, हमारे पास इसके सबूत आ गए हैं और इसके बारे में हमें इसके लिए लड़ाई लड़नी पड़ेगी, री नीट के लिए लड़ाई लड़नी पड़ेगी। री नीट में जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि हमारा तो सिलेक्शन हो रहा है, कोई भी कॉलेज मिले हम री नीट नहीं चाहते हैं, लेकिन उनमें उनका भी नुकसान है, उनके भी अच्छे मार्क्स आ सकते हैं, अच्छी रैंक आ सकती है। अभी उनको 720 वालों को ही एम्स दिल्ली नहीं मिल रहा तो उनको कहां से मिलेगा? तो ये है लड़ाई हम सबको अभी लड़नी पड़ेगी, ये इसके लिए हमें करना पड़ेगा। और री नीट के लिए ही हमें अभी जिसका हो सकता है कोर्ट में केस करना है, और ये हमने NTA को भी मेल करना है। हालांकि NTA ने तो अपनी तरफ से पल्ला झाड़ दिया है, जो मैंने बताया वो और भी पल्ला झाड़ देगा अपनी तरफ से, ये बता देगा कि इसमें हमारी क्या गलती है, सेंटर से बच्चे आ रहे हैं तो। तो ये एक जस्टिफिकेशन नहीं है, NTA के पास भी इसका कोई रिप्लाई नहीं है, वो देगा भी नहीं। तो इसके लिए हमें लड़ाई लड़नी पड़ेगी। मैंने आपको रास्ता बता दिया है और ऐसा हम कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी। मैं भी कल से बहुत दुखी हूँ, मैंने भी रैंक मार्क्स का वीडियो प्रेडिक्ट किया था, उसमें बहुत ज्यादा रैंक बताई थी, स्टूडेंट ने ऑब्जेक्शन किया था कि इतने बच्चे आ नहीं सकते हैं। मैंने 720 के 6 बच्चे प्रेडिक्ट किए थे, स्टूडेंट ने बोला था कि 6 तो आज तक आए ही नहीं है, आए नहीं से उनका कहना भी सही था, क्योंकि रिजल्ट देख रहे हैं तो मैंने भी जो रैंक बताई थी, हालांकि ये बताया था कि इस बार का जो रिजल्ट होगा वो अनएक्सपेक्टेड रहेगा, ये मैंने बोला था क्योंकि पेपर को देखते हुए, बच्चों को देखते हुए, लेकिन इतना अनएक्सपेक्टेड रहेगा वो तो सारी लिमिट ही पार हो गई, सारी की सारी लिमिट पार हो गई। मैं जो रैंक प्रेडिक्ट कर रहा था उसमें तो डबल रैंक से भी ज्यादा चला गया, कई गुना ज्यादा चला गया। तो ये तो एक बच्चों के साथ में जस्टिस नहीं है, ये बिल्कुल भी नहीं है कि बच्चों के साथ में फेयर हुआ है, बच्चों के साथ में बिल्कुल अनफेयर हुआ है, पेपर भारी मात्रा में लीक हुआ है। तो इसके लिए मैंने आपको रास्ता बता ही दिया है। हम इसके बारे में हमें आगे कुछ करना होगा और ये हमें न्याय लेना होगा, नहीं तो फिर अगली साल क्या होगा उनके लिए भी बड़ा चिंताजनक ये विषय बन गया है। तो इसमें मैं जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि बच्चों ने देखो अभी जो हुआ है उसके बारे में हम आगे लड़ेंगे, लेकिन गलत कदम किसी ने नहीं उठाना है। इस रिजल्ट को देख के गलत कदम नहीं उठाना है, क्योंकि इस प्रकार से रिजल्ट आया है, रिजल्ट आते हैं, रिजल्ट आगे भी आएंगे, हमारी अपॉर्चुनिटी यहीं खत्म नहीं हो जाती है, हमारे पास और भी बहुत अपॉर्चुनिटी है, हम अभी इसमें देखेंगे आगे क्या हो सकता है, लेकिन गलत कदम किसी भी बच्चे को नहीं उठाना है इस रिजल्ट को देखते हुए।
तो आगे देखते हैं, करते हैं इसके बारे में, मिलेंगे नई अपडेट के बारे में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा, लेकिन जाते जाते फिर से यही रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि NTA के पेपर में गड़बड़ी तो हुई है, लेकिन गलत कदम उठाने से पहले आप एक बार सोचें, ये बिल्कुल इसके बारे में कुछ होगा, गलत कदम बिल्कुल भी नहीं उठाना है। Best of luck, thank you.